पिछले दिनों हुई तेज बारिश और सहायक नदियों के जलस्तर बढ़ने का असर गंगा नदी पर भी दिखने लगा है। पिछले चार दिनों में गंगा नदी के जलस्तर में हर घंटे करीब एक सेंटीमीटर की बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अनुमान है कि जलस्तर में यह बढ़ोतरी आगे भी जारी रहेगी। ऐसे में गंगा किनारे के गांवों, इलाकों और इनमें रहने वाले बाशिंदों के माथे पर चिंता की लकीरें साफ देखी जा सकती हैं। उन्हें अपने फसलों के साथ ही आशियाने की चिंता भी सताने लगी है। आपको बता दें कि शनिवार को दिन में बारह बजे गंगा का जलस्तर साठ दशमलव आठ दो मीटर दर्ज किया गया। हालांकि हम लोगों को आश्वस्त करना चाहते हैं कि वो अभी चिंता ना करें, गंगा का जलस्तर अभी खतरे के निशान से दूर है, इसलिए अभी डरने की कोई बात नहीं है। गौरतलब है कि जिले की सीमा से होकर गंगा सहित छोटी बड़ी नौ नदियां गुजरती हैं। जिले का अधिकांश भूभाग गंगा से घिरा हुआ है। कई गांवों की आबादी गंगा किनारे ही आबाद है, जहां के लोगों के लिए गंगा ही आजीविका का साधन है। लेकिन पिछले करीब पांच दिनों से गंगा के जलस्तर में वृद्धि का क्रम जारी है। मंगई नदी सहित कई नदियों का दायरा भी बढ़ता जा रहा है। गंगा के जलस्तर में वृद्धि होने से खासकर तटवर्ती इलाकों के लोगों को धुकधुकी बढ़ने लगी है। भय के बीच उनकी नजरें गंगा की लहरों पर टिकी हुई हैं। लोग इसी आशंका में परेशान हैं कि कहीं बाढ़ आई तो एक तरफ जहां उन्हें अपना आशियाना छोड़ना पड़ेगा, वहीं फसल भी बाढ़ की भेंट चढ़ जाएगी। केंद्रीय जल आयोग के स्थल प्रभारी हसनैन ने बताया कि करीब एक हफ्ते से एक सेंटीमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से जलस्तर में वृद्धि हो रही है। गाजीपुर की ऐसी ही और भी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।